आप सभी को महाशिवरात्रि की बहुत बहुत शुभकामनाएं। फ्रेंड्स, महाशिवरात्रि आने वाली है और महाशिवरात्रि पर मिट्टी के शिवलिंग यानी कि पार्थिव शिवलिंग के पूजन का विशेष महत्व होता है। पार्थिव के शिवलिंग का अगर आप पूजन करते हैं तो इससे मनोकामनाओं की पूर्ति होती है। शास्त्रों के अनुसार भी मिट्टी के शिवलिंग का पूजन करना विशेष फलदायी माना जाता है। तो इस शिवरात्रि आप भी मिट्टी से शिवलिंग बनाएं और उसका पूजन करें। पूजन हमें कैसे करना है, इसकी विधि एक बार हम देख लेते हैं। सबसे पहले हम चौकी लगा लेंगे और उस पर हम सफेद रंग का वस्त्र बिछा लेंगे। उसके बाद हमें कोई भी एक शुद्ध पात्र लेना है। तो जब हम पूजन करेंगे उसके लिए हम कोई भी थाली या कोई भी पात्र ले लेंगे, उस पर हम स्वास्तिक बना लेंगे। अगर आप रात को चार पहर का पूजन कर रहे हैं तो फिर आप बड़ा बर्तन ले लीजिए, उस पर हम बेलपत्र रखेंगे। तो बेलपत्र पर हम शिवलिंग को विराजमान करेंगे। ये देखिए मिट्टी से बने हुए शिवलिंग है और इनको कैसे बनाया है इसका वीडियो भी आपको चैनल पर मिल जाएगा। शिवलिंग को विराजमान कराने के बाद यानी कि शिवलिंग की स्थापना करने के बाद हम गणेश जी और माता पार्वती को भी विराजमान कराएंगे। तो देखिए यहाँ पर मैंने मिट्टी के ही गणेश जी और माता पार्वती का प्रतीक बना लिया है। तो कोई विशेष आकृति देने की जरूरत नहीं होती है, ऐसे ही आप गोल आकृति में गणेश जी बना लें और इस तरह की आकृति आप माता पार्वती की बनाकर इनका पूजन करें। तो देखिए सभी को स्थापित करने के बाद अब हम सबसे पहले दिया जला लेंगे। तो देसी घी का दिया हमें जलाना है और एक बार सभी को स्थापित करने के बाद हमें उन्हें हिलाना नहीं है। तो देखिए सबसे पहले तो हम जल से अभिषेक करेंगे। तो जल में हमें गंगा जल जरूर मिश्रित कर लेना है क्योंकि गंगा जल का भगवान शिव की पूजा में विशेष महत्व होता है। तो हम गणेश जी को, भगवान शिव शंकर को, माता पार्वती को जल से स्नान कराएंगे यानी जल से अभिषेक कराएंगे। यहाँ पर देखिए मैंने थोड़े थोड़े जल से अभिषेक कराया क्योंकि मिट्टी की मूर्तियां हैं, जल्दी से गल जाएंगी। इसके बाद हम दूध से स्नान करा देंगे। तो यहाँ पर हमें कच्चा दूध लेना है, गर्म किया हुआ दूध नहीं लेना है। दूध से अभिषेक करने के बाद फिर हम शुद्ध जल से दोबारा अभिषेक करा देंगे। तो इस तरह से हमें तीन बार अभिषेक कराना है। उसके बाद हम वस्त्र स्वरूप सभी को कलावा समर्पित करेंगे। तो यहाँ पर मैंने गणेश जी को, शिव शंकर भोले भंडारी को, माता पार्वती को, सभी को वस्त्र स्वरूप कलावा समर्पित कर दिया है। फ्रेंड्स इसके बाद हम सभी को तिलक लगाएंगे। तो देखिए गणेश जी को हम रोली का तिलक लगा देंगे और भगवान शिव शंकर को भी महाशिवरात्रि के दिन हल्दी रोली समर्पित की जाती है। तो इस दिन आप भगवान शिव शंकर को भी रोली से तिलक कर सकते हैं। इसके साथ ही हम माता पार्वती को भी तिलक कर देंगे। इसके बाद हम सभी को चंदन से तिलक करेंगे। तो यहाँ पर हम गणेश जी को, माता पार्वती को, भगवान शिव शंकर को, सभी को चंदन से तिलक कर देंगे। चंदन से तिलक करने के बाद हम सभी को हल्दी समर्पित करेंगे। महाशिवरात्रि के दिन भगवान शिव शंकर को आप हल्दी जरूर समर्पित करें क्योंकि सिर्फ महाशिवरात्रि का ही दिन होता है जिस दिन भगवान शिव शंकर को हल्दी और सिंदूर समर्पित किया जाता है। तो यहाँ पर हम सभी को हल्दी समर्पित कर देंगे। उसके बाद हम जनेऊ समर्पित करेंगे। तो गणेश जी को जनेऊ समर्पित कर देंगे। इसके साथ ही हम भगवान शिव शंकर को भी जनेऊ समर्पित कर देंगे। माता पार्वती को हम चुनरी समर्पित करेंगे। तो ये जो नवरात्रि में चुनरी आती है इस तरह की आप चुनरी ले लें, माता पार्वती को समर्पित कर दें। और क्योंकि हमने बहुत छोटी मूर्ति बनाई है तो हम चुनरी को साइड में ही इस तरह से रख देंगे। इसके साथ ही महाशिवरात्रि के दिन माता पार्वती को श्रृंगार का सामान आप जरूर समर्पित करें। तो यहाँ पर मैंने श्रृंगार का सामान समर्पित कर दिया है। इसके बाद हम गणेश जी को दुर्वा घास समर्पित करेंगे और शिव शंकर भोले भंडारी को बेल पत्र समर्पित करेंगे। तो देखिए बेल पत्र की ये पीछे की टहनी तोड़ देंगे और जो चिकनी साइड है इसको इस तरह से भगवान से टच कराते हुए, यानी उल्टा बेलपत्र हम इस तरह से समर्पित करते हैं। आप पांच बेलपत्र, सात, ग्यारह, इक्कीस, इक्यावन जितने बेलपत्र समर्पित करना चाहते हैं उतने बेलपत्र भगवान शिव शंकर को अवश्य समर्पित करें। और देखिए बेलपत्र को बासी नहीं माना जाता है, तो आप पूजा से एक दिन पहले भी ये लाके रख सकते हैं। इसके बाद हम सभी को फूल समर्पित करेंगे। तो हम यहाँ पर गणेश जी को, शिव शंकर भगवान को, माता पार्वती को, सभी को फूल समर्पित करेंगे। इसके साथ ही हम शिव शंकर भगवान को मदार के पत्ते समर्पित करेंगे। मदार यानी कि जो आंकड़ा होता है ना, हमारे यहाँ लोकल भाषा में आंकड़ा बोलते हैं, वैसे इसको मदार कहा जाता है। तो मदार के पत्ते समर्पित करें आप, भांग के पत्ते समर्पित करें, समी के पत्ते, धतूरे के पत्ते समर्पित करें। धतूरे का ये जो कांटे वाला फल आता है ये भी भगवान शिव शंकर को अति प्रिय है, तो धतूरे का फल समर्पित करें। इसके बाद हम सभी को अक्षत समर्पित करेंगे और अब हम भोग समर्पित करेंगे। तो देखिए भोग में आप बेर जरूर लें। महाशिवरात्रि के पूजन में बेर का विशेष महत्व होता है, तो भोग में आप बेर समर्पित करें। साथ में ही आप कोई भी ऋतु फल समर्पित कर सकते हैं या कोई भी मीठा जैसे मिश्री या पतासे समर्पित कर सकते हैं। उसके बाद हम दक्षिणा समर्पित करेंगे। तो दक्षिणा को मैं थोड़ा साइड में रखूंगी क्योंकि यहाँ भीगने का डर है, तो मैं श्रृंगार के सामान में ही दक्षिणा को रख दूंगी। अब हम सभी को धूप दिखाएंगे और पूरे पूजन के दौरान हम मन में ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय का जाप करते रहेंगे। इसके बाद हम आरती करेंगे। तो यहाँ पर मैं कपूर आरती कर रही हूँ, आप कपूर आरती भी कर सकते हैं या आपके पास कपूर नहीं है तो फिर आप जो दिया आपने जलाया है इससे भी आरती कर सकते हैं। गणेश जी की आरती करेंगे, भगवान शिव शंकर की आरती करेंगे और आरती करने के बाद अपनी मनोकामनाओं को पूर्ण करने के लिए भगवान से प्रार्थना करेंगे और पूजा में रही कमियों के लिए क्षमा याचना करेंगे। इस तरह से हम बहुत ही सरल विधि से महाशिवरात्रि का पूजन करके भगवान शिव शंकर को प्रसन्न कर सकते हैं। फ्रेंड्स, पूजा के कुछ समय बाद जो आपने भोग प्रसाद चढ़ाया है ये आप घर के सभी सदस्यों को प्रसाद स्वरूप बांट सकते हैं। और जो हमने ये चौकी लगाई है, यानी कि जो हमने शिवलिंग स्थापित किया है, ये जो थाली है ये हमें उसी दिन नहीं उठानी है, शिवरात्रि से अगले दिन उठानी है। तो अगले दिन जब आप ये चौकी उठाएंगे तो जो श्रृंगार का सामान है ये आप किसी को दान कर सकते हैं या ये आप स्वयं भी यूज कर सकते हैं। और जो चुनरी है ये आप दोबारा भी पूजा में यूज कर सकते हैं। इसके साथ ही जो जनेऊ है वो आप दान कर दीजिए, दक्षिणा आप दान कर सकते हैं। और जो ये थाली है, जो मतलब जो मिट्टी के शिवलिंग माता पार्वती और गणेश जी आपने बनाए हैं, साथ में जितने भी फूल पत्ते आपने यूज किए हैं इनका सबका आप विसर्जन कर सकते हैं। विसर्जन करना बहुत ही आसान है। किसी भी पात्र में, भगोने में या किसी भी शुद्ध पात्र में आप पानी ले लीजिए और उसमें इनको विसर्जित कर दीजिए। कुछ समय के बाद सारी मूर्तियां घुल जाएंगी क्योंकि मिट्टी की बनी हुई हैं। उसके बाद आप इनको किसी भी पौधे में डाल सकते हैं ताकि मिट्टी में मिट्टी बन जाएंगे ये भी, और जो फूल पत्ते हैं वो खाद बन जाएगी। हमें ध्यान रखना है कि तुलसी के पेड़ में हमें ये जो विसर्जन का पानी है ये नहीं डालना है, बाकी आप किसी भी पौधे में ये पानी डाल सकते हैं। फ्रेंड्स, अगर आप महाशिवरात्रि के दिन भगवान शिव शंकर के भजन सुनना चाहते हैं तो saroj Jhajjar नाम से चैनल है जो भजन गाती हैं, वो मेरी मम्मी हैं और बहुत अच्छे भजन गाती हैं। आप उनके भजन भी एक बार जरूर सुने, उनके चैनल पर भी एक बार आप जरूर विजिट करें, उनको भी अपना साथ दें, जैसे आपने मेरा साथ दिया उनका भी साथ दें और उनके चैनल को भी आगे बढ़ाएं। उनके चैनल का नाम saroj Jhajjar है। चैनल का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी और इस वीडियो की एंड स्क्रीन पर भी मैं उनकी वीडियोस लगा दूंगी ताकि आप उनके चैनल तक पहुंच सकें। देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। ओम नमः शिवाय। राधे राधे।